प्रयासरत हैं।
भोजपुरी को कैसे देखते हैं?
भोजपुरी हमारी माता है, भोजपुरी से हमारा रोजी रोटी चल रहा है। तो बस भोजपुरी हमारे लिए सब कुछ है।
भोजपुरी में एक चीज़ है जिसकी चर्चा अधिक होती है, अश्लीलता। कई लोग इस पे बात नहीं करना चाहते हैं, कई लोग बात भी करना चाहते हैं। आप क्या सोचते हैं?
अश्लीलता तो भैया देखें तो हर जगह है, बॉलीवुड में भी है या जितने भी इंडस्ट्री हैं, जहाँ भी गीत संगीत है वहाँ अश्लीलता है। लेकिन जितना रिप्रेजेंट किया जाता है भोजपुरी के बारे में, जितना लोग तोड़ मरोड़ करके, जितना खींच करके लंबा लेकर के जाता है भोजपुरी के बारे में, तो उतना कुछ है नहीं। अब देखिए बॉलीवुड में बिकनी पे लोग वीडियो बनाता है।
लेकिन भोजपुरी का कुछ तो ऐसा चीज़ है जो एक कंट्रोवर्शियल इसको बना दिया है। भोजपुरी में आप एक नदिया का पार देखो, भिखारी ठाकुर का गीत देखो, चाहे भोजपुरी का पहले से जो चीज़ें था वो बजने के बाद लगता था कि हम माटी के सुगंध से जुड़ रहे हैं। अभी क्या है, सिर्फ चोली, घाघरा, ढोड़ी, ये तो फिर पारंपरिक नहीं हो सकता है या कल्चर नहीं हो सकता है। या हम अपने परिवार के साथ सुन सकते हैं क्या?
हाँ, कल्चरल नहीं है।
ढोड़ी चटना को आप अपने घर के लोगों के साथ सुन सकते हो क्या? तो कैसे इसको अश्लील नहीं कह सकते?
नहीं सुना है अश्लील कहेंगे इसको, अश्लील है, लेकिन देखिए अब मार्केट में ये एक बिज़नेस हो गया है, लोगों का बिज़नेस है गाना बजाना। तो जिस चीज़ को लोग ज़्यादा पसंद करेगा, जिस चीज़ को ऑडियंस ज़्यादा प्यार देगा, उस चीज़ को लाना मजबूरी हो जाता है सिंगर के साथ जो
लेवल से नीचे गिर जाना पैसे के लिए, आप आप हाईलाइट हो जाने के लिए आप ऐसे ऐसे चीज़ को लेकर आ रहे हो जो नाइन्टी परसेंट समाज में एक्सेप्टेबल नहीं होता है।
ये तो बात सही है, लेकिन देखिए अब मान लीजिए दुकान है, किराना दुकान है, वहाँ पे गुटखा भी मिलता है, वहाँ पे किशमिश भी मिलता है। यहाँ पे गुटखा खरीदने वाले लोग ज़्यादा हैं, तो किशमिश का दुकान कौन करेगा?
नहीं नहीं, हम कह रहे हैं कि आप लोग अपने ऊपर पे इल्ज़ाम नहीं लेना चाहते हो कि नहीं भोजपुरी अश्लील नहीं है। सारे लोग यही कहते हैं कि आ, मैंने आ, एक स्टार हैं खेसारी लाल जी, उनको भी मैंने सोचा सुना था कहीं इंटरव्यू में, उन्होंने कहा कि भोजपुरी आ, ये नहीं है, तो खेसारी लाल के ही प्लेटफॉर्म पे हो क्या आप?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए हम लोग सब लोग तो एक ही हैं, कोई अलग नहीं है। और मेरा पर्सनल में पार्टिकुलर अगर मैं अपना बात करूँ तो मेरा जितना भी हिट गाना है, मौगी खेले पबजी से लेकर के या साठ की टिकुलिया पढ़े जालू स्कूलिया या लइका तहरे के पापा कहता होके, चाहे एक ही चीज़ हुई पे कितना खुश करबे गैर के दुल्हन बन गेलू। अभी एक मेरा मेरा गाना बहुत ही बढ़िया बज रहा है, जान चांद हो गेलू। तो मेरा कोई गाना अश्लील नहीं है। मान लीजिए तीन हज़ार गाना मैंने अपने करियर में लिखा है, तो दो चार दस गाना अगर हो भी गया होगा तो उतना कोई मायने नहीं रखता है। लेकिन मेरा सही बात है।
देखिए मैं आपको टारगेट नहीं कर रहा हूँ, हम मैं भोजपुरी में जो अभी देखे होंगे स्टेज पे जाने के बाद किस तरह से मारा मारी हो जाता है वहाँ पे, कई लोगों को मैंने देखा है, आ, गोलू राजा हो गए, अनुपमा हो गए, चाहे कई से लोग हैं जो स्टेज पे जाने के बाद मारा मारी कर देते हैं।
हाँ, भोजपुरी में आप पूछ रहे हैं। हाँ, होता है।
आखिर ऐसा क्या भाई कि आप एक दूसरे को नीचे और अपने आप को ऊंचा दिखाने की कोशिश कर रहे हो?
हर कोई चाहता है और ऑडियंस को थोड़ा आनंद आता है उसमें। और गोलू का जहाँ तक बात करें, गोलू तो हमारा छोटा भाई बहुत ही बढ़िया, वो मिट्टी का चीज़ गाता है। आप उसका गायकी सुने होंगे, मिट्टी का चीज़ गाता है, बहुत बढ़िया चीज़ गाता है, वो अश्लील गाना गाता ही नहीं है। स्टेज पे हो गया, स्टेज पे थोड़ा सा चटकदार चीज़ करना या आपस में जैसे दुगोला वगैरह देखते होंगे, एक दूसरे पे कमेंटबाजी करना, तो वो चीज़ होता है स्टेज पे। लेकिन गोलू अश्लील नहीं गाता है, गोलू बहुत बढ़िया गाता है।
हाँ, बाकी लोग जो लोग गाते हैं अश्लील गाना कुछ लोग गा रहे हैं तो जल्दी आगे बढ़ने के चक्कर में गा रहे हैं, तो उनसे हमारा भी निवेदन रहता है, हमारा भी आग्रह है कि आप लोग ऐसा ना करें, धीरे-धीरे ही करें, धीरे-धीरे आगे बढ़िए। बाकी हमारे क्षेत्र के रितेश पांडे जी, अंकुश जी, पुष्पा राणा जी, अजय पांडे जी, हम लोग तो
एक राइटर था, आप राइटर हैं, गीत लिखते हैं तो अ, आपसे क्वेश्चन पूछना लाज़मी है। एक राइटर थे जिन्होंने लिखा एक गीत लिखा और उन पे पूरा सोशल प्लेटफ़ॉर्म पे अ, ट्रोल किया गया। और कौन-सा गाना लिखे थे पता नहीं, लेकिन उनके गाँव तक भी लोग पहुँच गए कि ये कौन-सा गाना आपने लिख दिया।
देखिए वो गाना लिखे थे अ, जिनकी आप बात कर रहे हैं।
अच्छा ये पॉइज़न खाने वाले कौन-सा मामला था कि एक राइटर ने पॉइज़न खा लिया?
हाँ, देखिए अब गाना लिखा है राइटर, अब उसके घर तक पहुँचिएगा, उसके घर पे लोगों को ज़लील करिएगा, ये उचित नहीं है ना। जितना ये लोग माइक लेके मीडिया वाला लोग बनते चल रहे हैं, आप बुरा मत मानिएगा।
अच्छा हम लोग दोषी हैं, हम ही लोग दोषी हैं।
आप नहीं, नहीं आ, आप दोषी नहीं है, आप ही नहीं आप आपका काम देखिए आ, आप देखिए मीडिया का काम क्या होता है भैया?
अरे भाई मेरा काम है सवाल पूछना, हमको दोषी क्यों लगा रहे हो?
मीडिया आप तो बहुत दिनों से मीडिया में हैं, आप हिंदुस्तान से लेकर के जितने भी बड़े-बड़े चैनल पे आपने काम किया है और आज आज भी आप कर रहे हैं। तो आप एक पत्रकार हैं, आपके पास पत्रकारिता की डिग्री है और आप पत्रकार हैं, सब लोग जानते हैं। लेकिन ये दो चार गो लोग हैं जो माइक ले लिया तीन सौ का, एगो मोबाइल ले लिया, वो लोग अपने आप को मीडिया वाला समझने लगा। मीडिया का काम क्या होता है? सही है या गलत है या जो कुछ भी है उसका डिसीजन करना आपका काम नहीं है, ये कोर्ट का काम है या जज का काम है, उसका फैसला सुनाना। आप कौन होते हैं? आपका काम है गलत हो रहा है तो गलत दिखाएं, सही हो रहा है सही सही दिखाएं।
हुँ।
आप उस पर डिसीजन नहीं ले सकते हैं।
सही बात।
हम किसी को मार दिए तो आप फैसला ले लीजिएगा कि आपने मारा क्यों, ये आप कहिएगा। आपका काम है दिखाना कि आपने मार दिया।
अच्छा उस राइटर को कितने लोगों ने परेशान किया जिसने वो डिप्रेशन में चला गया।
राइटर को परेशान किया, देखिए डिप्रेशन में चला गया, सही बात है। अब उसके घर राइटर ने गलती किया, उसके घर पे जाके आप उसकी माँ से, उसकी बहन से ऐसा ऐसा सवाल करिएगा, ये उचित थोड़ी है। मैंने तो ओपन बोला, फेसबुक पे लाइव आकर के मैंने बोला, किसी का हिम्मत है जाके मेरे से बात करो, हमसे बोलो, और उसके पक्ष से हम लड़ेंगे।
हुँ।
इसलिए कि देखिए, इसलिए नहीं कि वो एक राइटर है, उसने अश्लील लिखा, ठीक है, तो उससे पूछिएगा ना, उसके ऊपर एफ आई आर करिए आप।
हुँ। हुँ।
किसी भी चीज़ का मतलब एक नियम होता है, रूल होता है, संवैधानिक प्रक्रिया होता है।
संवैधानिक प्रक्रिया होता है। हुँ।
अब उसके ऊपर एफ आई आर कर दीजिए, उसका गाना ब्लॉक करवा दीजिए, उसको मतलब इंडस्ट्री से निकलवा दीजिए, जो कुछ भी करना है उसके ऊपर कीजिए। अब उसकी माँ से पूछिए, उसके घर पे जाके हम आपको मार दिए तो सबर चाहे आप हमको मार दिए, तो ओकरा बदला में आप हमारा घर में मेहरारू के जाके मारिएगा, हमारा माई के मारिएगा, हमारा बहन के मारिएगा, ये कोई उचित थोड़ी है।
पर्सनल अटैक नहीं होना चाहिए पर्सनल अटैक नहीं होना चाहिए। हुँ।
किसी भी चीज़ का तरीका होता है। दो चार कोई जब मीडिया वाला जो बन जाता है लोग लेके माइक, वो लोग को हम क्या कहें, अब तो बहुत कुछ बोल देते हैं, बोले भी थे, लेकिन चलिए ख़त्म किया जाए इस चीज़ को।
हुँ। <laughs>
अब बाकी देखिए जो नया लोग है, सौ पचास गाना किया, बढ़िया बढ़िया गीत किया, जिसका गीत अब मान लीजिए कि अच्छा लोग नहीं सुन पा रहे थे, एक आध को थोड़ा सा चटकदार चीज़ कर दिया, उसमें क्या गलती है? लोग सुन रहे हैं तभी ना लोग कर रहे हैं। अब सुनना बंद कर दीजिए, लोग करना बंद कर देगा, यही बात है।
हुँ। लेकिन सब लोग उस चीज़ को नहीं सुनते हैं ना, सब अ अ अ, समाज में सब चीज़ नहीं एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता ना।
तो भैया अगर देखिए अगर अगर लोग अगर नहीं सुनता तो ढोनी चाटना का आज एक हज़ार मिलियन व्यू कहाँ से जाता है बताइए?
हुँ। हुँ।
उसका एक हज़ार मिलियन व्यू अब कोई एलियंस आके नहीं ना देख लिया है।
हुँ।
<laughs> कोई चाँद पर थोड़ी उसका लोग देख रहा है, यहीं का लोग देख रहा है।
हुँ।
अब देवी गीत आ रहा है बढ़िया बढ़िया, भरत शर्मा का चैनल।
लेकिन ये तर्क नहीं हो सकता है कि लोग देख रहे हैं तब हम दे रहे हैं। इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप कुछ भी परोस दीजिएगा।
अब देखिए कुछ भी, अब जिसका रोजी रोटी है ना, ये धंधा है। अब मान लीजिए हम राइटर हैं, हम क्यों गाना लिख रहे हैं, हम सिंगर को दे रहे हैं।
हुँ।
मान लीजिए पाँच सौ गाना बढ़िया बढ़िया लिखे हैं, सिंगर को पसंद ही नहीं आ रहा है।
हुँ।
सिंगर को काहे पसंद नहीं आ रहा है? क्योंकि वो गाना बना रहा है, कंपनी वाला नहीं खरीद रहा है। बढ़िया बढ़िया कंपनी नहीं खरीद रहा है, कंपनी वही चीज़ खरीद रहा है, कंपनी पैसा लगाता है तो कंपनी चाहता है कि हम एक लाख रुपया लगा रहे हैं तो पाँच लाख उससे कमाएं। तो कंपनी ऑडियंस को देख रही है कि ऑडियंस क्या पसंद कर रही है, क्या चीज़ हम दें कि एक लाख रुपया अगर लगाएं इस गाने पे तो पाँच लाख रुपया हमको आए। कंपनी को अगर भजन लिख के देंगे तो भजन लेबे नहीं करेगा, अरे केहू सुनबे नहीं करी तो हम क्या करब लेके भैया। यही चीज़ है। हम लोग लोकगीत माने साल में तो हमारा लगता है कि दो सौ से ज़्यादा लोकगीत हम लोग लिखते हैं। भजन बीस पच्चीस गो तीस गो लिखते हैं, उसमें पाँच गो बचिए जाता है। इस साल का भजन उस साल रिलीज होता है। तो कंपनी <clears throat> और ऑडियंस क्या कहिएगा।
माने कुल मिला के है कि अ अ, पहले तो हमको स्टार बनना है, दूसरा चीज़ है कि ऑडियंस हमसे क्या माँग रही है।
हाँ, ऑडियंस हमसे क्या मांग रही है, सबसे बड़ी चीज़ यही है, ऑडियंस हमसे क्या मांग रही है। जो चीज़ लोगों को पसंद है वही चीज़ देना है, हमारी मजबूरी है।
हुँ।
नहीं देंगे तो घर परिवार कैसे चलेगा।
गीत लिखने में अ, इस दुनिया में आपके कौन-कौन अ, ऐसा लगा कि कोई कॉम्पिटिटर हो या उनको लगा कि एक और अ, गीतकार जो है हमारा कॉम्पिटिटर बन के आ गया?
हमारा भैया कोई कॉम्पिटिटर नहीं है, जितने भी गीतकार हैं आ, सब हमारे मतलब क्लोज ही हैं। अखिलेश कश्यप जी हों, चाहे विनय बिहारी जी हमारे गुरु समान बड़े भैया गोविंद विद्यार्थी जी हैं, तो सबसे हम मिलजुल करके हम लोग काम करते हैं और जहाँ दिक्कत होता है सब लोग एक दूसरे के सपोर्ट में रहते हैं हमेशा।
हुँ।
किसी गीतकार से मेरा कोई ये नहीं है, सब लोग एक साथ हैं हम लोग।
हुँ, हुँ। चलिए thank you. ये मेरे साथ अ, सोनू सुधाकर अ, थे और मेरे अजीज़ मित्र हैं और अ, हमें लगा कि इनसे बहुत सारी चीज़ें बात करना चाहिए। Rohtas Darpan एक ऐसा अ, प्लेटफ़ॉर्म हम सोशल प्लेटफ़ॉर्म पर लेकर आए हैं, जो हर म व्यक्ति को अ, उनसे उनके विचार को और उनसे अनुभवों को हम शेयर कराएँगे आपसे। अ, सोनू मेरे ऑडियंस को क्या कहेंगे?
Rohtas Darpan देखने वाले सभी को एक बार फिर से मेरा प्रणाम है और चाहेंगे कि उदय भैया का चैनल है और आप लोग इस चैनल को बहुत ज़्यादा।